Technical civil के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आशा करता हूं कि आप और आपके परिवार वाले सेफ और स्वस्थ होंगे। आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि आरसीसी बीम और कॉलम के मिनिमम डायमेंशंस हम कितने दे सकते हैं। ये सवाल अक्सर जो फ्रेशर Civil Engineer है, स्ट्रक्चरल डिजाइनर है, नए-नए इस फील्ड में आए हैं, उनके मन में अक्सर ये सवाल उठता होगा कि मिनिमम डायमेंशन हम कितने अलाउ कर सकते हैं, क्योंकि काफी क्लाइंट ऐसे होते हैं जो आप पे जबरदस्ती करते हैं कि भाई कोशिश करना मिनिमम से मिनिमम डायमेंशन दे, लाइटर डिजाइन करे, थोड़ी इकोनॉमिकल डिजाइन करो, है ना, इस तरह से काफी डिमांड आती है। तो इस डिमांड के चलते हुए हम इंजीनियर्स के अंदर अक्सर ये सवाल आता है, या होगा आपके अंदर शायद, कि मिनिमम डायमेंशन हम कितने दे सकते हैं। इसको लेकर आईएस कोड क्या कहता है, इसको लेकर जो वास्तविकता में हम जो डिजाइन आजकल कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए इस सवाल के जवाब को हम सिंपल और साधारण शब्दों में इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। इसलिए मेरे साथ इस वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा, बिना स्किप किए आखिर तक इस वीडियो को देखिएगा। ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात मैं आपको स्पष्ट करवा देना चाहता हूं कि ये जो भी डायमेंशंस मैं अभी आपको बताऊंगा, मिनिमम डायमेंशन, ये डायमेंशन में अपना खुद का कुछ तजुर्बा, खुद का कुछ स्टडी, खुद का कुछ नॉलेज, उसके अलावा कुछ एक्सपर्ट से पूछी गई उनकी राय इस टॉपिक के ऊपर, इस डायमेंशन के ऊपर जो हमारे फील्ड में एक्सपर्ट है उनकी ली गई राय, और कुछ रेफरेंस बुक को रेफर करने के बाद और आईएस कोड को रेफर करने के बाद, आईएस कोड के कुछ रेफरेंस खास करके आईएस 456 और आईएस 13920, इन सब चीजों को मद्देनजर रखते हुए, इन सब चीजों को मर्ज करके इनके कंक्लूजन जो निकल कर आ रहा है, जो मिनिमम डायमेंशन का कंक्लूजन निकल के आ रहा है, वो मैं अभी आपसे शेयर करूंगा। इसलिए उसी पर्सपेक्टिव से इसको देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए, ध्यान से देखिएगा और सुनिएगा। देखिए, हम बात करें अगर minimum dimension of beam and column की, तो ध्यान से सुनिएगा, नोट कीजिएगा आपको जो मैं बता रहा हूं। और हम इसके अंदर टेक्निकल बैकग्राउंड भी देखेंगे कि टेक्निकल बैकग्राउंड हमें क्या कहता है, और प्रैक्टिकल हम वास्तविकता में क्या कर रहे हैं, मिनिमम कितना दे रहे हैं, वो भी उसकी भी बात करेंगे। तो पहले बात कर लेते हैं कि भाई हमें टेक्निकल बैकग्राउंड क्या कहता है। अब देखिए इसके अंदर ध्यान दीजिएगा कि अगर आपका RCC beam up to 5 metre span हुआ या उससे कम हुआ, नोट कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, सुनिएगा इसको आराम से, समझिएगा कि अगर आपका RCC beam up to 5 metre span हुआ या उससे कम हुआ, और अगर आपका column up to 4 metre height हुआ या उससे कम हुआ, तो आप ऐसे कंडीशन में अपने आरसीसी कॉलम और बीम के अंदर जो मिनिमम क्रॉस सेक्शनल डायमेंशन है वो 200 mm प्रोवाइड कर सकते हैं। मिनिमम, मैं बात कर रहा हूं कम से कम, इससे कम आप नहीं कर सकते। ये लक्ष्मण रेखा, ये बेंचमार्क है, ये डेडलाइन है आपके लिए, इससे कम आपको नहीं देना। अब 200 mm मतलब इंच के अंदर 8 इंच हम कह सकते हैं, 8 इंच से कम आप बिल्कुल नहीं दे सकते, ठीक है। ये टेक्निकल बैकग्राउंड है, वास्तविकता में क्या हो रहा है उसकी बात आगे करेंगे।
एक कंडीशन थी इसके अंदर भी कि भाई बीम आपका 5 मीटर की स्पान से कम हुआ तो और कॉलम आपका 4 मीटर की हाइट से कम हुआ तो। लेकिन अगर आपका बीम, और ये मैं जो बात डायमेंशन की कर रहा हूं, ये अर्थक्वेक जोन 2 और जोन 3 की बात कर रहा हूं, मैं अर्थक्वेक प्रोन जोन की बात अभी नहीं कर रहा हूं। अर्थक्वेक प्रोन जोन की बात हम करेंगे आगे, लेकिन फिलहाल आप देखिएगा कि अगर जोन 2 और जोन 3 के अंदर आपका स्ट्रक्चर, आपकी बिल्डिंग है और अगर उसका बीम 5 मीटर से कम का स्पान का है और कॉलम 4 मीटर से कम की हाइट का है, तो आप 200 mm मिनिमम प्रोवाइड कर सकते हो। क्रॉस सेक्शन, क्रॉस सेक्शन का मतलब क्या, अगर बीम की बात करें तो उसमें जो विड्थ और डेप्थ होती है उसी तरह से कॉलम का क्रॉस सेक्शन होता है। तो ये जो क्रॉस सेक्शन है इसमें से कोई भी डायमेंशन आप 200 mm से कम नहीं दे सकते। अब बात करते हैं इसका दूसरा कि भाई अगर आपका बीम दो सौ, सॉरी, 5 मीटर से एक्सीड कर जाता है, अगर आपका कॉलम 4 मीटर से एक्सीड कर जाता है तो क्या होगा, तो फिर आपको मिनिमम 300 mm प्रोवाइड करना होगा। ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। मिनिमम 300 mm मतलब 12 इंच, ठीक है। तो चाहे आपका जोन 2 और जोन 3 के अंदर ही क्यों ना हो, अगर आपका बीम का स्पान 5 मीटर से ज्यादा है और कॉलम की हाइट 4 मीटर से ज्यादा है तो फिर 300 mm यानी 12 इंच आपको मिनिमम डायमेंशन उसका देना पड़ेगा क्रॉस सेक्शन का, इससे कम कोई भी डायमेंशन आप नहीं दे सकते, ठीक है। तो ये क्राइटेरिया होगा जोन 2 और जोन 3 का। वहीं पर अगर आप जोन 4 और जोन 5 में जाते हो तो वहां पर आपको स्पष्ट दिया है 13920 के अंदर कि भाई आपको 300 बाय 300 से कम तो जाना ही नहीं है, यानी 12 इंच से कम आपको जाना ही नहीं है, आप जा ही नहीं सकते अर्थक्वेक प्रोन जोन के अंदर। ये मिनिमम आपके लिए एक डेडलाइन है, एक बेंचमार्क है कि 12 इंच का आपको मिनिमम फेस देना ही देना है, इससे कम आप फेस कोई भी यहां पे सेक्शन नहीं दे सकते, चाहे बीम हो या कॉलम, ठीक है। तो ये टेक्निकल बैकग्राउंड था, टेक्निकल चीजें थी, उम्मीद है आपको समझ में आई होगी, आपने इसको नोट भी कर लिया होगा। अब आइए बात करते हैं वास्तविकता में जो प्रैक्टिकल साइट पर क्या हो रहा है। आजकल जो मेजोरिटी जो स्ट्रक्चरल डिजाइनर की है वो क्या दे रहे हैं मिनिमम डायमेंशन के तौर पर। तो मिनिमम डायमेंशन आज दिया जा रहा है वो है 230 mm यानी 9 इंच। आप अपने आसपास भी बाहर निकल के अगर देखोगे तो आपको पता चलेगा ज्यादातर साइट पर जो मिनिमम फेस यूज किया जाता है वो 9 इंच का फेस यूज किया जाता है। 8 इंच अगर आपको मिलता है तो बहुत रेयर ही होगा, बहुत कम मिलेगा। 8 इंच का आपको डायमेंशन बहुत कम ही मिलेगा, रेयर लोकेशन पर, रेयर साइट्स पर यूज किया जा रहा है। Otherwise majority of site, majority of engineer और आर्किटेक्चर जो है वो 9 इंच का ही ज्यादा पहले प्रीफर करते हैं मिनिमम डायमेंशन के तौर पर। इसके अपने कुछ फायदे भी होते हैं, क्योंकि 9 इंच का जो फार्मा होता है, जो फॉर्मवर्क का, वो इजीली अवेलेबल हो जाता है। 9 इंच के साइज पे काम करना आसान हो जाता है, उसके अंदर रेनफोर्समेंट की प्लेसिंग, कंक्रीट वगैरह आसान हो जाती है। तो काफी सारी चीजें ऐसी होती है जो प्रिफरेबल मानी जाती है 230 को लेकर, इसलिए 9 इंच ज्यादातर आज यूज किया जा रहा है। यह आपको ध्यान रखना चाहिए। क्लाइंट आपसे कुछ भी कहे, कोई भी डिमांड करे, क्योंकि क्लाइंट ना टेक्निकल बैकग्राउंड जानता है, ना साइट पर काम करने की जो फिजिबिलिटी है वो समझता है। इसलिए आपको समझना होगा कि मिनिमम डायमेंशन आप कितने दे सकते हो। ओके, तो उम्मीद है ये आपको समझ में आया होगा कि minimum dimension earthquake prone zone, sorry earthquake zone 2 और 3 के अंदर आपको क्या करना है और 4 और 5 के अंदर आप क्या कर, कर सकते हो और साइट पर क्या दिया जा रहा है।
ठीक है, ये जानकारी अगर आपको समझ में आई है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको ये जानकारी समझ में आई, वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ अपने ग्रुप्स में इसको शेयर भी कर दीजिएगा। और अगर आप चाहते हो कि इसी तरह के वीडियो भविष्य में आप देखते रहें हमारे चैनल के माध्यम से, तो technical civil यूट्यूब चैनल को आप अभी SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।